सद्गुरू एक और बहुत महत्वपूर्ण सोच है जो इस परिसर में बहुत महत्वपूर्ण है वो है नारिवाद और आपने अपने एक पुराने विडियो में कहा है कि नारिवादी बस पुरुष बनने की बेसब्र कोशिश कर रही है नए नए आप दूसरे लोगों की टिपनिया बता रही है ना कि मेरी आप दिल्ली के कुछ वकीलों की कुछ मुर्खता पून टिपनिया बता रही है मगर फिर भी सद्गुरू नारिवाद के बारे में आपके क्या विचार है आप उसे कैसे देखते हैं देखिए पहले तो चास साल पहले या सौ साल पहले तकनिकों के आने से पहले जीवन में कुछ चीजें थी जो सिर्फ एक पुरुष कर सकता था इस धर्थी पर काम मुख्य रूप से पुरुष की ताकत से होता था इंसान की शारेरिक बल से, मुख्य रूप से पुरुष की महिलाएं ऐसे काम हाथ में लेती थी जिसमें शारेरिक बल की खास जरूवत नहीं होती थी जीवन के दूसरे पहलू भी होते हैं वे सभाविक रूप से वो काम करती थी तो दुनिया इस तरह चल रही थी आज महिलाएं बाहर जाकर कई चीजें उदारवाद या नारिवाद के कारण नहीं कर रही हैं सिर्फ तकनीक के कारण कर रही हैं तकनीक ने टाकत का मूल ले गिरा दिया है ओ, ये शब्द इस्तमाल करना सही नहीं है तकनीक ने ताकत का मूल ले गिरा दिया है अब सिर्फ दिमागी शक्ती माइने रखती है भारत में अब भी ताकत महत्वपूर्ण है अगर आप भारत में बसमें चड़ना चाहें तो आपको कुछ ताकत की जरुरत होगी ठीक है मगर तकनीक जैसे जैसे हमारे जीवन के हर पहलू में हर जगे फैलती जाएगी आप उस स्थिती में पहुँच जाएंगे जहां आपको ये सोचना ही नहीं पड़ेगा कि कौन पुरुष है कौन इस्त्री अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ मुझे क्या फर्क पड़ता है कि आप पुरुष हैं या स्त्री सिर्फ कुछ खास रिष्टों में कुछ खास जगों पर पुरुष या स्त्री होना महत्वपूर्ण है आपके शोध में क्या फर्क पड़ता है कि आप पुरुष हैं या स्त्री अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही है तो पुरुष और इस तरी को अलग करने की ये हद से जादा कोशिश मानों वो दो अलग-अलग प्रजातियां हो एक गलत तरीका है ये उन भेद भावपून परिस्थितियों की प्रतिक्रिया में हो रहा है जो अतीत में मौजूद रही है मगर इन भेद भावपून परिस्थितियों का होना ये कुछ हद तक सही है मैं कहूंगा कि काफी हद तक सही है मगर ये पूरी तरह सही नहीं है ये सही नहीं है कि इस देश या इस दुनिया की सभी महिलाओं का शोशन किया गया है अपने हिस्से का काम बहुत अच्छी तरह किया, तो पुरुष और इस्तरी को कुछ पाने के लिए हमेशा अपस में लड़ना पड़ता है, ये एक गलत सोच है, नारिवाद के बारे में बात करने के बजाए, मैं कह रहा हूँ, स्तरी प्रकृती को समाज में बराबर मूले मिलना चाहिए, इसका मतलब है एक चीज होनी चाहिए, देखिए, अगर आप ऐसा महौल बनाते हैं कि सबसे शक्तिशाली इंसान ही जीवन में आगे बढ़ सकता है, तो पुरुष प्रकृती हावी होगी, पुरुष प्रकृती से म हर चीज खो देते हैं, हर कोमल चीज, खुबसूरत चीज खो जाती है, बस इसलिए, क्योंकि हमने एक असब्भे समाज बनाया है, जिसमें जब तक कि आप इस तरह नहीं होते हैं, आप जीत नहीं सकते, तो आप मानव जाती को नश्ट कर रहे हैं, स्तरी प्रकृती की जहां पुरुष प्रकृती और स्तरी प्रकृती दोनों काम कर सकें, मगर गुफा मानव के समय से, जहां मनुष्य का शारीरिक बल सबसे महत्वपून्ट था, और महिलाओं को एक खास तरह से रखा जाता था, एक बार फिर हम आधुनिक दुनिया में वही सिस्टम बना रहे सबसे शक्तिशाली का आगे बढ़ना, चुहा दौड, जो भी आप इसे कहना चाहें, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप स्तरी प्रकृती को मार डालेंगे, शायद स्तरी को नहीं, स्तरी कामयाब हो सकती है, वे खुद को पुरुषों जैसा बना लेंगे और कामयाब हो जैसे पुरुष एक तरह से वेक्त होता है, स्तरी प्रकृती दूसरी तरह से वेक्त होती है, योग में पुरुष प्रकृती को दाहिना, पिंगाडा और स्तरी प्रकृती को बाया कहा जाता है, इसलिए माफ कीजे मैं दाहिनी ओर हूँ, मगर हम बराबरी पर हैं दो पुरुश और दो महिला हैं बिल्कुल बिल्कुल सद्गुरू झाल झाल